नमस्कार बच्चों मैं दाबिलेंड इस्टेडी सेंटर से गोर्व के लिए और मैं आपके लिए लेके आया हूँ आज क्लास नाइन का चैप्टर वन इन्जोग्रफी तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं हमारा पहला चैप्टर जो है वो इंडिया साइज एंड लोकेशन यानि इस चैप्टर में यह बता गया है कि भारत का जो विस्तार है वो किस तरीके से है और भारत की जो पोजिशन है वो किस तरीके से है तो इंडिया इस दा वन आफ दा एशेयन सिविलाइजेशन इन दा वर्ड इट हैज दा अचीव मल्टी फेस सोश्यो एकनोमी प्रोग्रेस डूरिंग दा लाश्ट फाइव डिकेट्स तो भारत जो है वो सबसे पुरानी सभेता है तो सिविलाइजेशन का मतलब क्या होता ह है आपका सभेता और पिछले पास सदियों से भी ज्यादा हम यह देखते आ रहें कि यहां पर मल्टी फेस सोश्यो एकनोमी है मल्टी फेस मतलब हर तरह की एकनोमी यहां पर है यानि हम ही कह सकते हैं कि जो हमारा इंडिया है उसके अंदर agriculture, industry, technology और economic development बहुत तेजी से हो रहा है तो इसमें हमारा सबसे पहला point आ जाता है कि भारत के अंदर कौन कौन से sector है तो यह आपको याद रखना है agriculture है, industry है, technology है ठीक है और economical development है, अब आज आती है what is location of the India तो India has a vast country lying entirely in the northern hemisphere तो आप इंडिया की जो position है उसे देख सकते हो, यह कहलाती है आपकी northern hemisphere position clear, तो आपको याद रखना है इस position को हम क्या कहते है northern hemisphere ओके तो आपको याद रखना है, इस हम कहते है northern hemisphere इस अधार पर कि ये north की position को लिये हुए है आगे the main land exists between the altitude of the 0.4 north minute north and 37 degree 6 minute north and the longitude is 68 degree 7 east and 97 degree 25 east तो यहाँ पर आपको यह समझने की जवरत है पहले इस ने बोला आप से latitude तो latitude का मतलब होता है जो आपकी लाइने लेटी हुई होती है उन्हें हम latitude कहते है तो भारत की जो पोजिशन है latitude के अनुसार वो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो वो हमें पता लगता है कि भाया यह 8 degree 4 minute से ठीक है आप देख रहे जैसे प्रिस्वी थोड़ा सा तिल है उपर की ओर है तो इसलिए इसका latitude जो इस्ट से और स्वारी नॉर्थ से किस ओर हो जाता है आपका 37 degree 6 minute नॉर्थ तक पर आग इसके longitude की बात करें तो longitude इसका क्या हो जाता है तो longitude जो है वो हो जाता है हमारा 68 degree 7 minute east से 97 degree 25 east तक तो आपको यह धियान रखना है यह हमारे जो भारत है उसकी position है एक्जाम में एक नंबरा question इसके ओपर ज़रूर फसता है आगे the tropical of cancer 23 degree and the 30 north and divide the country into cost to equal part तो यहाँ पर एक याद रखने वाली बात है आपकी कि जो इसके tropical of cancer है tropical of cancer का मतलब कि एक ऐसी line जो पूरे भारत को दो बराबर हिस्सों में बाटती है तो अगर हम देखते हैं कि भारत को दो बराबर हिस्सों में बाटने वाली लाइन को क्या कहते हैं तो एक कोशन आ सकता है दियान रखना है तो दो बराबर हिस्सों में बाटने वाली लाइन को आप क्या कहते हैं ट्रॉपिकल of cancer तो याद रखना है आपको जो आपकी ये ट्रॉपिक आफ कैंसर है ये 23 degree 30 north से ठीक है ब्रित भारत को दो बराबर भागों में बाटने तो दा साउथन एन दा साउथन वेस्ट आफ दा में लैंड लाइ दा अंडवा निकोबार ठीक है आइसलेंड एंड लक्षे दीप आइसलेंड एंड बेयो बंगाल साउधी अरेबिया हाँ दा आरेबियं सी तो कहने का मतलब यह कि भारत के साथ और क्या और जोड़ा हुआ है भारत पाइन्ड के साथ इसके आईलाइंड है हम जानते कि इसके दो समुंद्र है तो इसको दो नो और से हम छो इसकी श्टेडी करते हैं तो सबसे पहले हम जानते हैं दो यू नो The southernmost point of the Indra point तो आपको याद रखना है पेपर का एक most important question है कि आपसे पुझा जाएगी southernmost point को क्या कहते हैं तो उस हम कहते हैं इंद्रा point Clear? Summage the sea water in the 2004 during the tsunami तो 2004 में गुजरात में सुनामी आया था उसके बाद से इस point को हम जानते हैं तो बात करते हैं size की अगर हम बात करते हैं या भारत का size किस तरही का है तो भारत के size को दो अधार में बाटा गया है एक दुनिया के ratio के अधार पर और दूसरा इसकी land के अधार पर तो the land mass of India was the area 3.28 तो याद रखना है इसका land mass आप से पूछा जाएगा के इसका land mass कितना है तो यह जो land mass दे रखा है यह all of the world दे रखा है तो वर्ल्ड के अधार पर जो इसका land mass है वो है 3.28 ठीक है million square ठीक है million kilometer square ओके the India total area accounted about the 2.4 percent in total geographical ठीक है यानि की भारत का जो geographical area है वो कितना है तो भारत का geographical area है 2.4 ओके area of the world from the figure 1.2 from the figure 1.2 it clear that the India is the 7th largest country in the world most important line आपको पताओना चीए कि भारत जो है वो कौन से नंबर पर आता है तो भारत जो है दुनिया के साथवे नंबर की सबसे बड़ी country है boundary about the 15,200 km total length of the coastal line of the mainland including the underbar and the nicobar and लक्षदीब is 7516.6 km तो अगर आप से पूछा जाए टोटल भारत की लंबाई कितनी है तो आप क्या answer देंगे तो आपका answer होना चाहिए भारत की कुल लंबाई 15,200 km है जिसके अंदर coastal area यानी coastal line भी include होती है इसके इलावा 7516 km का अंड़बा निकोबार और लक्षदीब दीब समुहू यानी coastal land इसमें include गया जाता है अब डियर रहे है तो आगे हम अगर बात ब्रहते हैं तो इंडिया इज आप Boundry by the Young Falls Mountain यानी दिया की नौर्थ वाला इससा है नौर्थ चून टो नौर्थ में महाँ पर एक mountain है और इस Mountain का नाम क्या है है आप जानते है'm से नाम है है हाझी मांट equation जि क्लिए नौर्स से नॉर्थ से नॉर्थ फैला हुआ है त्यूक a proste armored 22 नॉर्थ लिय टियोले गैस अरbe 22 नॉर्ठ लिकियूल की यह हैर इट बिटियेन देपर एंड जैनथ फार डह ऐंड्च्टेशन गोद्ड की इन्टिक में और भारत जो है, दो समुद्रों के बीच में है, तो इसके दोनों और दो समुद्र है, तो उन्हें इंडियन अशीनस बोला जाता है, तो दो समुद्र कौन कौन से हैं, तो एक हमारा Arabian Sea on the West, तो इस पेपर में पूचता है, West में कौन सा समुद्र हैं, तो आपको याद रखना करते हैं बेव बंगाल की तो बेव बंगाल की साट बढ़ेगा इस्ट की और ठीक है तो बेव बंगाल हमारा बढ़ता है इस्ट की और तो यह दो समुदरी सीमा जो है भारास से जुड़े हुए है look at the figure 1.3 and the note that the latitude and longitude extent of the mainland about the 30 degree despite the fact the east-west extent appears to be the smaller than the north-south extent तो कहने का मतलब है कि भारत का जो east से west का हिस्सा है वो थोड़ा चोड़ा है पर जैसे जैसे north से south के हिस्सा को देखते हैं तो थोड़ा सा हो क्या हो जाता है लंबा हो जाता है ओके हैनी चोड़ा ही लंबा ही बराबन नहीं है दा गुजरात और अनाचल परदेश देर दा time lag of two hour गुजरात से लेकर और नाचल परदेश के बीच में दो घंटे का डिफरेंस है अब paper में पूछा जाता है यह दो घंटे का डिफरेंस क्यों है तो इस चीज़ का हम जवाब लेते हैं कि हमने अब यह भी पढ़ा था कि longitude होता है एक latitude होता है पर आपको यह पता होना चाहिए जहाँ पर आपका longitude और latitude एक दूसरे को intersect करते हैं तो हर point को grid कहा जाता है और हर grid जो है वो चार minute को दरसाती है कितने minute को दरसाती है चार minute को तो इस तरीके से जो उनके बीच का जो difference है वो दो गंटे का difference है क्लियर क्योंकि साथ minute का वादर 120 minute का difference दोनों के बीच में देखने के लिए क्लियर तो हैंस तो हैंस तो अलोंग दा स्टेंडर मिरेडियान आफ इंडिया ठीक है 82 डिग्री 30 मिनट इस यह मुश इंपोर्टेंट है पूछा जाता है भारत का मिरेडियन कहां पर है तो मिर्जापूर डाम याद रखना है क्या बोला मैंने मिर्जापूर झो यह मुश नहाता है मिर्जापूर कहा है तो उत्तर पर्देश में ओके टेकन दा इस्टेंडर टाइम फॉर दा हॉल कंट्री दा लेडिट्यूड एक्स्टेंड इंफ्लेंस दा डूरेशर आफ दा डे अड़ नाइट एज वान मूव एंड दा साउट अफ दा नॉर्थ क्लियर जैसे हम मूव करते हैं साउट से नॉर्थ की ओर जैस्ट से वेस्ट की ओर तो हमें टाइम जोन में डिफरेंस देखने के लिए मिल जाता है फाइंड आउट उससे नीचा जाएए इंडिया एंड दा वर्ल्ड वर्ल्ड के अधार में भारत की पोजिशन ब्हारत की जो सेंट्र वर्ल के अधार्ट की है वह एस्ट और वेस्ट एस्ट अजीशन के बीछ में यानि हम यह कह सकते है भारत एक सेंटर है पुरी दुनिया का इंडिया इज था साउथ वेस्ट साउथ वर्ल एक्सेंट अफ याशह का आईशन ocean route which connect the country of the Europe and the west of the country of the East Asia provide the strategic central location of India. यह most important line है क्योंकि इसमें पीछे question भी आएगा आपका कि भारत को central location क्यों कहा जाता है तो भारत को central location इसलिए ही कहा जाता है क्योंकि यह जो है बिलकुल middle में पढ़ता है middle को हम किस तरह के से लिखेंगे कि ocean route which connect of the country of the Europe in the west and the country of east the Asian provide the strategic central location in India. Note that Deccan Peninsula take a pro-tude into the Indian Ocean those helping India to stabilize close connect with West Asia. Africa and Europe from the western coast and with the southern east and East Asia from the eastern coast no other country has a long coast line on the India Indian Ocean as the India has has and needed it is the India a minted position in the Indian Ocean which justify the naming of the ocean after. यानि हम यह कह सकते हैं कि भारत के जो oceans हैं वह भी और देश के ocean की सीमा के साथ लगते हैं जिसके वे से एक network channel बन जाता है. चलिए तो इसी में कोशन आता है जो हमारी Swiss channel है वो 1869 में खोली गई का 1869 तो यह एक तरह का route था जिसने यूरोप के और इंडिया के बीच के साथ हजार किलोमीटर difference को distance को कम कर दिया. कि लिए ने बाद यहां तक? ओके तो आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारा एक भारत का नक्षा दिखाया गया है जिसके अंदर हमें भारत की position को degree में दिखाया गया है तो आप देख सकते हैं नौर्थ में यह जो position है यह 37 degree और 6 minute अगर south में चलते हैं तो 4 degree 8 degree और 4 minute और अगर आप east में चलते हैं तो 97 degree 25 minute और west में चलते हैं तो 68 degree और 7 minute ओके ओके और standard median में आपको बताई दिया 82 degree and 30 minute तो यह हमारा standard median है आप अगर ध्यान से देखें तो आप देखेंगे कि जो line भारत को तो middle part में बाठती है उसे हम topic of cancer कहते हैं क्लियर ओके तो आगर चलते हैं छीक है तो हमारी बात आती है इंडिया is the connect with the world have contribute through the age but there the relationship through the land route are much older than the maritime continent यह बोल रहा है कि भारत के जो route से वो आज से जुड़े हुए रही है बहुत कुराने समय से वो एक दूसरे से जुड़े हुए है जब लोगों को समंदर से डर लगता था यह समंदरी यात्रा पे वो नहीं जाया करते थे उस समय वे पहाड पार करके आते थे तो उन्हें कहा जाता है passage क्या बोला जाता है passage P-A-S-S-A-G-E passage तो वो passage होते हैं जिसका मतलब होता है पहाड में रास्ता और इनी रास्तों से जानी समानों को लाया ले जाया जाता था तो इसी के माध्यम से दुनिया के सभी कौनों में हमारे उपनिशाद, रमायान और पश्तंत्र जैसी जो कहानिया है वो वहाँ तक पहुची इसके लाबा spices, mislein, mislein एक तरह का कपड़ा होता है बच्चो and merchandise there that taken would the India different country ठीक है इसी तरीके से mislein या मसाले जो हैं वो दुनिया में हर कोने तक पहुचे on the other hand the influence of Greek spectulas and the architecture style of the dom and the West Asia can be see the different part of our country यानि जो गुमबद बनाना है वो भी भार से भारत में आया है यानि ये कहां से आया है तो गुमबद बनाने का style आपके Greek से आया है आपको याद रखना है ठीक है आगे आती है Indian neighbors के भारत के पडोसी राज्ये कौन से है पर अगर आपको एक छोटा उपर नक्षा देखे तो उसमें आपको करीबन आठ हैसे देश मिलेंगे जो भारत के पडोसी राज्ये के तोर पर जाने जाते है Indian occupy the important strategic position of the South Asia इसे हम South Asia बोलते हैं क्या बोलते हैं इस पार्ट को South Asia की भारत की जो position है वो South Asia में है इंडिया has the 28 state and 7 unit territory आपको बता दूँ अब भारत में 29 state है और 7 की जगा कितनी unit territory है 9 unit territory है तो यह आपको पता होना चाहिए क्लियर है अब यहां पर आपको पता होना चाहिए किस किस से हमारी land boundary बढ़ती है पाकिस्तान अफगानिस्तान ठीक है इन नॉर्थ वेस्ट तो अगर आपसे पुछा जाना नॉर्थ वेस्ट के दो कंट्रियों के नाम बताई जो भारत से जुड़ते है तो याद रखना है पागिस्तान और अफगानिस्तान तिबबत यानी चाइना नेपाल भूतन ठीक है भूतन इन नौर्थ ठीक है वो था नौर्थ वेस्ट यह होता है नौर्थ अगला मयम्मार बंगलादेश इस इस्ट ठीक है and the south neighbor across the sea country ठीक है of the two island country ठीक है तो south में दो island country है हमारी ओके तो before the 1947 there were the two type of the state India the province and the princely state कि अगर इन 1947 से पहले की बात करें तो भारत में दो तरह की state होती थी एक होती थी provinces और एक होती थी princely प्रोवेंसी वर्दा रूल बाय डिरेक्टिड बाय था ब्रिटिस जो प्रोवेंस प्रोवेंस इस्टेट होती थी उन्हें ब्रिटिस गवर्मेंट रूल करती थी and who were the appointed by the viceroy और इसके अंदर उन्हें चलाने के लिए viceroy को जो है एक उपादी होती है viceroy वो रखती जाती इसके लावा प्रिंसली स्टेट वर रूल प्रिंसली स्टेट वर रूल बाय लोकल हरीडिटी रूलर्स तो यानि कि राजाओ द्वारा चलाई जाती थी तो नौन एज सोरलिटी ठीके इन दर रिटर्न फोर्डा लोकल एटनॉमी तो उनके अपने खुद के कानून हुआ करते थी क्लियर है तो हम मैंने बताया था कि दो ऐसी कंट्री भी है जो समुंदरी सीमा से लगी हुई है भारत की तो दो कंट्री कौन सी है आपकी पहला है आपका स्री लंका और दूसरा है आपका मालदीव ठीक है तो आपको याद आपको याद रखना है क्या है नेबर कंट्री ओके सीलंका इस दा सेपरेटेट फ्रॉम ड़ा इंडिया बाय दढेरो चैनल आफ दा सी फरॉम दा पालक श्रीट तो आपको याद रखना है भारत और सीलंका के बीच में एक स्ट्रीट पढ़ती है इसे पालक स्ट्रीट भी क का समझ होता है जो भारत और सिलंका के बीच में बना है और इसके बीच में क्या है हमारा गल्फ ओफ मननार जो वाइल दा मालडीप आइस लेंड आर शिचुएटिड अन दा साउट तो आपको याद रखना है जो मालडीप है वो कहा बढ़ता है वो साउट में बनता है फिक है अफ दा लक्षदीप आईलेंड ओके लक्षदीप आईलेंड के नीचे क्लियर रहे हैं तक अगली बात आती है इंडिया है अस्ट्रोंग जोगरफिकल एंड दा हिस्टोरिकल लिंक भारत के जो है अपने पडोशियों के साथ काफी पुराने सम्मंद रहे है लोकेट दा फिजिकल मैप ऑफ दा एशिया इन अवर एटलेस और नोट दा इंडियान स्टार्ट दा पार्ट फ्रॉम दा रेस्ट आफ दा एशिया एक फिजिकल मैप लेके ये देखिए कि भारत के जो सम्मंद है तो किस तरीके से धीरे धीरे करके एक से दूसरे देश तक जुड़े है इसके बाद आपका बुक वर्क आता है इसके आप एक्सेस कीजिए मैं गुरुत्यागी दा बिलियंट स्टेडी सेंटर के साथ नमस्कार शेयर करें लाइक करें मैं आपके लिए इसी तरीके की वीडियोज बनाता रहूँगा बच्चे घर बैठके भी अपनी पढ़ाई को पुरा कर सकते हैं थैंक यू वेरी माच